Hello friends, welcome to study time. This is Pooja Mohta. अभी तक हमने सात लेसन कंप्लीट किए हैं। आज हम करेंगे lesson number eight, Indo Islamic वास्तुकला के कुछ कलात्मक पहलू। इंडो इस्लामिक वास्तुकला के कुछ कलात्मक पहलू। ईसा की सातवीं तथा आठवीं शताब्दी के इस्लाम धर्म स्पेन और भारत में फैला हुआ है। भारत के इस्लाम विशेष रूप से मुस्लिम सौदागर, व्यापारी, धर्मगुरु और विजेताओं के साथ आया था। यहाँ लगभग 600 वर्षों के समय समय पर आते रहते थे। वैसे तो मुस्लिम लोगों ने इसी आठवीं शताब्दी में ही सिंध, गुजरात, सिंध और गुजरात में इमारतें का निर्माण करना शुरू कर दिया था, मगर बड़े पैमाने से भवन निर्माण का कार्य ईसा की तेरहवीं शताब्दी में प्रारंभ किया था, जिस समय तुर्कों का शासन था। किसका? तुर्कों का शासन था। तथा उन्होंने उत्तर भारत के जीत कर दिल्ली सल्तनत की स्थापना की थी। बारहवीं शताब्दी के समय भारत भव्य परिवेश के विशाल भवन बनाने की प्रक्रिया में पूरी तरह से परिचित हो चुका था तथा भवन निर्माण के अलंकरण की अनेक विधियां प्रचलित थी, लोकप्रिय हो चुकी थी, जैसे सही तारे, टोडो, अनेक खंभों के सारे छतों का निर्माण, चाप, मेहरबा, डाट, तोरण आदि का निर्माण। चाप लकड़ी के पत्थरों से बनाई जाती थी, इसलिए ऊपर के ढांचे के बोझ को सैन्य उठाने के लिए पूरी तरह सक्षम नहीं होते थे। किंतु अब गुंबदों का बोझ उठाए रखने से डोलता चाप और मेहरबा की जरूरत पड़ी। ऐसे मेहरबा को डाट पत्थर या चापबंद के माध्यम से बनाया जाता था। लटकाती हुई बगली डाट पर बने गुंबद के खन होने के कारण जगह ज़्यादा हो गई थी। ये कुतुब मीनार है जो कि दिल्ली में स्थित है। इन देशांतरों को विजय में एक ध्यान देने योग्य पहलू है कि मुस्लिम शासकों ने स्थानीय सामग्री, संस्कृति, परंपरा को अपने साथ लाई गई तकनीकों के साथ अपना लिया था। उन्होंने इस तकनीक को देखा, परखा, कुछ स्वीकार किया, कुछ अस्वीकार किया, किस पे विवेचना की, किसी पे नहीं की थी। तथा इसी प्रकार वास्तुकला के क्षेत्र में अनेक संरचनात्मक तकनीकों की शैलियाँ, रूपों, साज सज्जाओं, मिश्रण तैयार कर मिश्रणों के फलस्वरूप भवन के निर्माण की तकनीक भी आई तथा सामूहिक रूप से इंडो इस्लामिक, इंडो सार्सनिक यानी इंडो अरबिक की वास्तुकला भी कहा जाता है। हिंदू ये जानते थे कि परमेश्वर नाना रूप से सर्वत्र व्याप्त है, जबकि मुस्लिम धर्म ने यही सोचते थे कि अल्लाह एक है और मोहम्मद उनके पैगंबर हैं। अतः हिंदू एक ही प्रकार की सतहों पर प्रतिमाओं को, चित्रों को सराहते मुस्लिमों की किसी भी सजीव रूप से किसी भी सतह पर प्राकृतिक बनाम मना है, इसलिए उन्होंने प्लास्टर तथा पत्थर अर्बशक यानी बैल बूट का काम ज्योतिर्मय प्रतिरूप से सुलेख्य कलाओं का विकास किया था। संरचनाओं के रूपाकार, संरचनाओं के प्रकार किस प्रकार के थे? अब इस बुनियादी जानकारी में इंडो इस्लामिक वास्तुकला की कहानी आगे बढ़ती है तथा आगमन के समय में धार्मिक, धर्मनिरपेक्ष दोनों प्रकार की वास्तुकला का विद्यमान था। इसे मुस्लिम शासकों ने संपन्न लोगों द्वारा अनेक प्रकार छोटे बड़े भवन आदि बनाए जाने लगे। रोजमर्रा की इबादत के लिए मस्जिद, जामा मस्जिद, मकबरे, दरगाह, सुनियोजित बाग बगीचे तथा कारवां सराय, कोश मीनारे आदि कुओं का भी निर्माण किया गया था। विश्व के अन्य भागों की तरह भारत में वास्तुकला के भवन ऐसे लोगों द्वारा बनाए गए जिनके पास धन इकट्ठा हो गया।
उत्तर क्रम में देखें तो शासक सामंत और उनके परिवार के सौदागर, व्यापार अनेक श्रेणियों में ग्रामीण सामग्री में कृषि पथ के अनुगाई थे। इंडो इस्लामिक वास्तुकला की सीरियाई, फारसी तथा तुर्की के स्पष्ट रूप से दृष्टिगोचर होते थे। लेकिन भारतीय वास्तुकला तथा अलंकरण शैलियों को सोचो और इंडो इस्लामिक संरचना का निर्माण कार्यों को अत्यधिक प्रभावित किया था। इसके अलावा सामग्रियों की उपलब्धता, संसाधनों की कौशल, परिसीमा, संरक्षण के सौंदर्य थे। वास्तुकला पर पर्याप्त प्रभाव डाला। उन्होंने देशों की तरह मध्यकालीन भारत के लोगों के लिए धर्म को धार्मिकता बहुत महत्वपूर्ण थे। फिर भी उन्होंने दूसरों की वास्तुकला तत्वों का उदारता का अपनाया था। अब शैलियों के क्या क्या प्रकार थे, इसके बारे में ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पर जो भी पॉइंट्स आपको इंपॉर्टेंट लगे कॉपी में नोट डाउन करके शॉर्ट रूप से नोट्स बनाऊँ। ये आपके प्रीलिम्स में भी काम आएँगे, मेंस में भी काम आएँगे। जो क्लास सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट हैं उनके लिए भी एग्जाम में ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इंडो इस्लामिक वास्तुकला की परंपरा की दृष्टि से कई श्रेणियों में बांटा जाता है, जिनका नाम शाही शैली यानी दिल्ली सल्तनत। शाही शैली किससे है? दिल्ली सल्तनत। प्रांतीय शैली कहाँ से है? मांडू, गुजरात, बंगाल और जौनपुर। मुगल शैली कहाँ से है? दिल्ली, आगरा और लाहौर। और दक्षिणी शैली बीजापुर, गोलकुंडा से। ये श्रेणियाँ वास्तुकलात्मक कार्यों की विशेषता को ध्यान रखते हुए बनाई गई है, इसलिए इन्हें अप्रतिम खांचों को बांधकर देखा जाता है। एक बार वापस हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। इंडो इस्लामिक वास्तुकला की परंपरा को दृष्टि से कई श्रेणियों में बांटा गया है, जिनका नाम है शाही शैली कहाँ कहाँ से? दिल्ली सल्तनत से। प्रांतीय शैली मांडू, गुजरात, बंगाल, जौनपुर तक फैली थी। मुगल शैली दिल्ली, आगरा, लाहौर तक थी। दक्कन शैली बीजापुर, गोलकोंडा। ये श्रेणियाँ वास्तुकला के कार्य से विशिष्ट की ओर ध्यान रखते हुए बनाई गई है। ये जटिल जाली का काम है जो कि आमेर किला जयपुर में स्थित है। उदारतापूर्ण गहन और प्रभाव। प्रांतीय शैली में बंगाल और जौनपुर की वास्तुकला का नाम से अलग जाना जाता। गुजरात की वास्तुकला एक अलग क्षेत्रीय स्वरूप थी, क्योंकि इसमें संरक्षकों के मकबरे, मस्जिद और दरगाह के क्षेत्रीय मंदिर परंपराओं के कई तत्व अपना लिए थे। जैसे कि तोरण मेहरबा में सरदल, लिटल, घंटी और नमूनों का उत्कीर्ण कर इसमें वृक्ष उकेरे गए थे। इसके विपरीत सरखेज, शेख अहमद खुद की पंद्रहवीं सफ़ेद संगमरमर से बनी दरगाह के रूप में सात सजों के मकबरे पर बहुत प्रभावित हुआ था। अन्य सजात्मक रूप। इन रूपों से कटाव उत्कीर्ण में गजकरी के ज़रिए प्लास्टर की डिजाइन करना शामिल था। इन डिजाइनों में सादा छोड़ा जाता था और उसमें रंग भरे जाते थे। नमूने पत्थर पेंट दिए जाते थे और पत्थरों में उकेरे जाते थे, जो कि आज भी हमारे घर पे टाइल्स और में यूज़ की जाती है। इन नमूनों की तरह से कई फूल शामिल थे। इनमें उपमहाद्वीपीय बाहरी स्थान में खासतौर में ईरान में लगते थे। चाप मेरे के भीतरी मोड़ों में कमलों की कली के नमूने बनाए जाते थे तथा दीवारें, सुरु मीनार, अन्य वृक्षों में फूलदानों को सजाया जाता था। भीतरी क्षेत्र को सजाने के लिए फूलों के अनेक मिश्रित नमूनों को काम लिया जाता है। इनकी डिजाइन कपड़े, गलीचों में पाई जाती थी। फोर्टीन और फिफ्टीन शताब्दी में सोलहवीं शताब्दी की दीवारों में गुंबदों की सतह पर टाइल भी लगा दी जाती थी। इस समय लोकप्रिय रंग नीला, फिरोजी, हरा और पीला था। इसके बाद सतही सजावट के लिए खास तौर दीवारों में होशिया, चारखाना, चौपड़ी, पच्चीकिरा तकनीक का भी इस्तेमाल है। कौन सी तकनीक?
कौन सी तकनीक का उपयोग हुआ था? इस सतही खासतौर दीवार में होशिया के लिए चारखाना, चौपड़, पच्चीकारी की तकनीक का इस्तेमाल किया गया था। कभी कभी भीतरी दीवारों पर चंदावा, लाजवर्त मणि, लेपिश लेजुली का भी प्रयोग किया जाता था। अन्य किस्म की सजावट अस्पक यानी बेलबुट का काम, सुलेखन, ऊँचे नीचे उभार का उत्कीर्ण शामिल है। जालियों का प्रयोग बहुत से होता था, उच्च उभार के जैसे दिखाई देता था। चाप मेहरबे सादी सिमटी हुई कभी कभी ऊँची तीखी भी होती थी। सोलहवीं शताब्दी में उसके आगे चापे तुल्य वाली बनाई जाती थी। चौपों को स्कंद, गोल आभूषण, केंद्रीय गुंबद और छोटे जिला में प्रस्तुत करती थी तथा यही पुष्प नमूना एक धाता पत्थर से कलश होता है। ये पियत्रा देवरा है जो कि आगरा में की शैली है। उसमें उसमें भवन सामग्री की निर्माण किया था। इसमें अधिक लोग मसाला सामग्री, रोकड़ी, कांकड़ आदि चिनाई जाती थी। सीमेंट का उपयोग किया जाता था। दीवारें काफ़ी मोटी थी, चूना का प्रयोग किया जाता था तथा लाल मिट्टी का प्रयोग किया जाता था तथा स्टेफिक बलुआ पत्थर, पीला पत्थर, संगमरमर आदि। दीवारों को अंतिम रूप देना, आकर्षित बनाना, बहुरंगी टाइलों का प्रयोग करना। सत्रहवीं शताब्दी से शुरू होते भवन निर्माण में कार्य में ईंटों का प्रयोग भी किया गया था। ईंटों का प्रयोग सत्रहवीं शताब्दी से तथा उससे पहले मोहनजोदड़ो सभ्यता में भी ईंटों का निर्माण प्रारूप पता चल गया था। इस चरण की मुख्य बातों की स्थानीय सामग्री से निर्भरता करती है। किला और दुर्ग। ऊँची मोटी प्रचारी फैशलें बुर्जों के साथ विशाल दुर्ग किले बनाना मध्यकालीन भारत के राजाओं और राजघरानों की विशेषता है, क्योंकि ऐसे अभेद्य किलों के अक्सर राजा शक्ति प्रतीक माना जाता है। जैसे किलों को आक्रमणकारी सेना और कब्जे कर लिया था, पराजय शासकों की संपूर्ण शक्ति प्रभुसत्ता की जाती और विजेता राजा अधिपत्य स्वीकार करना पड़ता था। इसी तरह दुबेद विशाल के एक जटिल दुर्ग चित्तौड़, ग्वालियर, देवानगरी, गोलकुंडा में पाए जाते हैं, जिन्हें देखकर दर्शक दंग रह जाते थे और कल्प नक्षत्र कुंडित पड़ती दिखाई देती। दुर्गों के निर्माण के लिए पहाड़ी प्रभावशाली ऊंचाई का उपयोग अधिक लाभप्रद समझा जाता था। इन ऊंचाई में कई फायदे थे, जैसे चढ़कर संपूर्ण क्षेत्र में दूर तक देखा जा सकता था। सुरक्षा की दृष्टि से ऊंचाई स्मारक महत्व रखती थी। इसकी आवास और दफ्तरी भवन बनाने के लिए बहुत खाली जगह होती थी। सबसे बड़ी बात है कि आम लोगों को तथा आक्रामक के मन में भय पैदा ऊंचाई बने किलों की और कहीं फायदे थे। ये देखो, एक ग्वालियर का एक किला है, ये जयपुर के किले का बताया गया है, हवाई दृश्य है। तथा कहीं पर के चारों किलों के चारों दीवारें बनाई जाती पता क्यों? क्योंकि सुरक्षा के लिए शत्रु ज़्यादा होते थे तो वह अपनी सेना की सुरक्षा के लिए, किले की सुरक्षा के लिए इस प्रकार की दीवारों का निर्माण करते थे। जैसे ये किला है, ठीक है, इसके चारों ओर ऐसे निर्माण रहेगा ताकि किसी के आने का प्रवेश नहीं। कहीं कहीं जगह तो खड्डे भी खोदे जाते थे, कहीं कहीं अलग अलग प्रकार से अलग अलग चीज़ों का प्रयोग किया जाता था। इसी प्रकार बाहरी दीवार के बाद में कई घेरे बनाए जाते हैं, जैसे गोलकुंडा देखने को मिलता है। बाहरी दीवार को तोड़कर भीतरी किले में पहुँचने के लिए सूत्र सेना के स्थान में लड़ाई लड़नी पड़ती थी और उन्हें पता चल जाता। दौलताबाद के किले में सूत्र को धोखे से डालने के लिए अनेक सामरिक व्यवस्थाएँ की गई थी, जैसे प्रवेश द्वार पर टेढ़े मेढ़े ढंग से बेहद मजबूती के साथ बनाए जाते, जिन्हें हाथियों की सहायता से तोड़ना और खोलना आसान नहीं था। यह एक भीतरी यानी दो किले बनाए गए थे, जिसमें दूसरा के पहले किले की अपेक्षा अधिक ऊंचाई बनाया गया था और उसके तक पहुँचने के लिए भूल भुलैया को पार करना पड़ता था।
तथा यह भी गलत मोड़ सूत्र सैनिकों को चक्कर डाल दिया जाता था तथा सैकड़ों फुट नीचे खाई गिराकर मौत के मुँह पहुँचा दिया जाता था। ग्वालियर का किला इसलिए अजय माना जाता था क्योंकि इसकी, ये कौन सा किला ग्वालियर, इसकी खड़ी ऊंचाई एकदम सपाट है और उसमें चढ़ना असंभव था। इसकी आवास व्यवस्था अलावा कई कामों में ये उसकी ग्वालियर के किले की विशेषताएँ हैं। बाबर के जैसे हिंदुस्तान बहुत सी चीज़ों में कहीं अच्छाई नहीं दिखाई देती, पर ग्वालियर के किले में देखकर भयभीत हो गया था। चित्तौड़गढ़ की एशिया का सबसे बड़ा किला माना जाता है। चित्तौड़गढ़ को एशिया का सबसे बड़ा किला माना जाता है, याद रखना। यह सबसे लंबे समय तक शक्ति केंद्र बना था। इसमें कई तरह के भवन थे। कुछ विजय वीरता स्मारक का स्तंभ एवं शिखर है। इसमें जलाशय जिले किले के प्रधानता सेनापति के साथ वीर गाथाओं से जुड़ी हुई है। इसके अलावा कई ऐसे स्थल जहाँ नारी नारियों के त्याग, तपस्या, बलिदान की याद दिलाता है। इन सभी किलों में एक दृश्य पहलू है। इसके स्थान पर राजमहल अनेक शैलियों के अल्पकारी प्रभाव की बड़ी उदारता के साथ संजोया रखता है। अब मीनार, ये चाँद मीनार है जो कि दौलताबाद में स्थित है। स्तंभ गुंबद एक अन्य रूप से मीनार थी जो भारतीय उपमहाद्वीप की सर्वत्र पाई जाती थी। मध्यकाल की सबसे प्रसिद्ध और आकर्षक मीनार थी दिल्ली की कुतुब मीनार और दौलताबाद के किले की चाँद मीनार। इन मीनारों की दैनिक उपयोग नमाज़ या इबादत के लिए अजान लगाता था। इबादत यानी किसी चीज़ के लिए दुआ मांगना। तथा असाधारण आकाशीय ऊंचाई शासक की शक्ति का प्रतीक था। इसे विरोधियों के मन में भय पैदा करती थी और चाहे वे विरोधी शामनाथी हो या धर्म के अनुयायी। कुतुब मीनार का संबंध दिल्ली के संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी से जोड़ा गया है। किससे? संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी से जोड़ा गया है। तेरहवीं सदी के बनाई गई मीनार दो सौ चौंतीस फुट ऊँची है। कितनी? दो सौ चौंतीस फुट ऊँची है। तथा चार मंजिलें जो कि ऊपरी और क्रमश पतली संकरित चली है। यह बहुवची वर्ताकार का मिश्रण है। अधिकतर लाल और पाडू रंग का बलुआ पत्थर की है। इसके ऊपर मंजिलें कहीं संगमरमर का प्रयोग है। इसकी विशेषता है कि ये बारजे अत्यंत सजे हुए हैं और इसमें कोई शिलालेख है जिन पर फूल पत्तियों के नमूने बने हुए हैं। चाँद मीनार जो कि पंद्रहवीं सदी में बनाई गई है। चाँद मीनार के बारे में बात हो रही है, जो कि दस दो सौ दस फीट ऊँची है। इसकी चार मंजिलें हैं जो कि ऊपरी और क्रमश पतली चली जाती है। अब आड़ू रंग की है, उसमें कितनी थी? इसमें दो सौ दस है, उसमें दो सौ चौंतीस थी, दो सौ चौंतीस फीट और इसमें दो सौ दस फीट। वो भी चार मंजिल थी, ये भी चार मंजिल थी। क्रमश पतली भी थी और वह आड़ू रंग की थी, मतलब बारह पकी हुई टाइल, उसमें क्या था, लाल और बलुआ पत्थर का प्रयोग किया था। इसमें क्या आड़ू रंग से पुती हुई थी। इसके बाहरी भाग पक्की हुई टाइलों के बिना देखिए सजावटी बड़े बड़े अक्षरों में खुद ही कुरान के आयतों के लिए प्रसिद्ध था। मीनार एक ईरानी स्मारक की तरह दिखाई देते, लेकिन इसका निर्माण दिल्ली के ईरान के वास्तुकला के साथ साथ स्थानीय वास्तुकलाकारों को भी था। अब मकबरा, शासकों के शाही परिवार में लोगों को कब्रों पर विशाल मकबरे मध्यकालीन भारत में लोकप्रिय रिवाज था। कुछ प्रसिद्ध उदाहरण थे दिल्ली के स्थित गयासुद्दीन तुगलक, ये जो कि आगरा में स्थित है।
ये हुमायूं अब्दुल खान खान आगरा स्थित में अकबर अब्दुल्ला का मकबरे का यह सोचकर बना जाता कि मज़हब सच्चो विश्वास रखने का इंसानियत कयामत देने का इनाम के तौर पर सदा के लिए जन्नत स्वर्ग में भेज दिया जाता, जहाँ हर तरह के ऐशो आराम होगी। स्वर्ग की प्राप्ति की कल्पना के लिए मकबरों का निर्माण किया जाने लगा। शुरू में इन मकबरों की दीवारों पर कुरान की आयतें लिखी जाती थी, मगर आगे चलकर मकबरों को स्वर्गीय के बीच में बाग बगीचे भीतर जिसे जलाशय नदी के किनारे बनाया जाने लगा। तथा ताजमहल के मामले भी आते थे। दो चीज़ें पाई गई निश्चित थी कि बड़ी बड़ी शानदार इमारतें दूसरी दुनिया में शांति या खुशी पाने के लिए भी नहीं बनाई जाती। इसके लिए उद्देश्य दफनाए गए व्यक्ति की शान और शौकत और ताकत का प्रदर्शन भी किया गया था। सराय क्या थी? मध्यकालीन भारत की एक अत्यंत दिलचस्प परवरिश सराय बनाने की थी, जो कि भारतीय शहरों में आसपास क्षेत्र बनाए जाते थे। सराय आमतौर पर किसी वर्गाकार या आयताकार के भूमिखंड पर बनाए जाते थे, जो पानी का कुंड कहा जाता था, जो कि आयताकार भी होता था, आयताकार भी होता था और गोल भी होता था। आदि कुछ समय ठहरने की व्यवस्था करना था। दृश्य सराय आम लोगों को होती थी। विभिन्न सांस्कृतिक पृष्ठभूमि में लोग कुछ समय के लिए इकट्ठे थे। फलस्वरूप आम लोगों विस्तार सांस्कृतिक संचार प्रभाव सामने आदान प्रदान। सॉरी, सराय का मतलब होता है ग्राउंड बनाना। लोगों के लिए इमारतें। मध्यकालीन भारत में वास्तुकला अनुभव रोज रवाड़े शाही परिवार के एक सीमित थी, बल्कि समाज वर्गों के लिए सार्वजनिक और निजी भारत की इमारतें, रिहायशी इमारतें, भवन, मंडप, बगीचे आदि शामिल थे। सराय दो प्रकार की होती है, एक तो कला ग्राउंड को भी कहते हैं और कुछ सराय, कुएँ, मिट्टी, तालाब, उन सब के बारे में भी काफ़ी पुस्तकों में विवरण किया गया है। ये जहाज महल मांडू है, एक मदरसा जिसे अशरफी महल कहा जाता है, एक खबर फंकर की हालत में सुनसान पड़ा है। ये एक शानदार इमारत है तथा इसमें एक सुंदर गुंबद संगमरमर जाली का काम डयोडिया प्रांगण मीनार में भेजने के लायक है। इसे अफगान शैली में पुरुष मर्दगान का उदाहरण माना जाता है, लेकिन इसे जालीदार काम उके टोडे तोरण पर निर्मित कोबरता प्रकट करता है। मांडू की इस मस्जिद शुक्रवार की नमाज के लिए बड़ी संख्या में इकट्ठा होने के लिए नमाजों के लिए बनाई गई थी। इसमें भीतर जाने के लिए एक बड़ा दरवाजा होता था तथा जिसकी चोटी पे एक समेटा गुंबद है, ये गुंबद है तथा दरवाजे में घुसने के लिए एक बड़ा खुला सहन होता था। तीन इबादत के लिए एक कक्ष छोटे गुंबद बने गए थे तथा इसमें पत्थर, बलुआ पत्थर का उपयोग किया है। किबला लिवान में बिना मिंबर के ऊपरी टोड़ों पर पकड़ने जैसा है। यदि स्थानीय परंपरा को ऐतिहासिक उल्लेख करें तो कहा जा सकता है कि मांडू की प्रांतीय शैली वास्तुकला दिल्ली और शाही भवनों के लिए कला बहुत नज़दीक है तथा मांडू की वास्तुकला की तथाकथित पौरुषपूर्ण आडंबर शैली जिसे फरसी जालिया उकेरी टाडे संरचना कल्पाकन अनुभव की कहानी में एक महत्वपूर्ण अध्याय है। मांडू मध्य प्रदेश में साठ किलोमीटर दूरी पर स्थित है। एक समुद्र तल में 200 फीट की ऊंची बसा हुआ है। यहाँ उत्तरी और मालवा का पठार दक्षिण नर्मदा नदी की घाटी की तरफ भी दिखाई देता है। आप इतना ही ध्यान रखिएगा। अब इसी के साथ ताजमहल की बात आती है, जो कि 1632 में स्मारक के निर्माण में लगभग 20 साल से 20 साल के कामगारों का काम किया था।
अब हम ताजमहल के बारे में कुछ पढ़ लेते हैं जो जो इंपॉर्टेंट है। ताजमहल एक मध्यकालीन भारत की विकासात्मक वास्तुक प्रक्रिया की पराकाष्ठा पहुँच गई थी। इसमें सृजनात्मक और अलंकार दोनों ही प्रकार के तत्वों के मुगलों द्वारा हिंदुस्तान लाए गए पहले उपस्थित शाहजहां एवं वास्तुकला द्वारा ताज के प्रक्रिया सभी प्रकार के संगम से दिखाए गए हैं। ताजमहल की भव्यता, शालीनता, उसकी आडम्बर सरल योजना, उठान जैसे विभिन्न अंगों के लिए संगमरमर की सुडौलता, संगमरमर का प्रयोग यमुना नदी के किनारे स्थित ऊँचे आकाश में खड़ी भव्य इमारत के कारण आती है। ताज की गरिमा दिन रात अलग अलग समय में अलग अलग रंग का आभास कराती है। ताजमहल के शाहजहां ने अपने बेगम मुमताज़ के महल की याद में मकबरे के तौर पर बनाया था। इसे संपूर्ण परिसर अनेक छोटे बड़े भवन, कक्ष, बाग बगीचे हैं। नदी यमुना नदी है। दाहिने किनारे स्थित अनुसंधान के पता लगाया जाता है कि ताज के पीछे यमुना के बाएँ किनारे पहले कभी एक बाग था जिसे महा महताब बाग कहा जाता है। ताज के विशाल परिसर में प्रवेश पाने के लिए लाल पत्थर से बने एक विशाल द्वार से होकर गुजरना पड़ता है। यह दरवाज़ा बहुत सुंदर है। इसके चार बाग शैली से बना है, जिसे फवारे यानी बीच के रास्ता या मकबरे की इमारत के बाग के बीचों बीच बनाकर उत्तरी किनारे पर पाया गया है, जो कि समुद्र ताकि नदी की तटीय समुद्र का लाभ उठाया जा सके। बाग के बीचों बीच किसी सीधा मार्ग आगंतुक को मकबरे के निचले हिस्से में तक पहुँचा देता है। वहीं मकबरे के फर्शी चबूतरे पहुँचा जाता है। चबूतरे के किनारे एक मीनार खड़ी है जो कि ऊपरी पतली हो जाती है। इस मीनार की ऊंचाई एक सौ बत्तीस फुट कितनी? आगरा में जो स्थित मकबरा के पास में जो मीनार खड़ी है उसकी ऊंचाई कितनी है? एक सौ बत्तीस फुट। तथा चोटी को गोलाकार गुंबद है, चार गुम्बटिया नम पर देखा जाता है। इमारत की खुशी उसकी दीवारें गुंबद और गुम्बटियों के बीच संपूर्ण सफ़ेद संगमरमर से बड़े पक्षी में से एक लाल बलुआ पत्थर की बनी मस्जिद संतुलन बनाए रखने के लिए पूर्व में एक ऐसी इमारत बनी हुई है। इमारत के लिए संगमरमर राजस्थान में स्थित मकरानी खा, खान को खोदकर लाया गया तथा यह सफ़ेद संगमरमर भवन के आसपास लाल बलुआ पत्थर से बनी हुई इमारतों के बिल्कुल विपरीत दृश्य को प्रस्तुत करती है। तथा मकबरों की इमारत वर्गाकार है, इसके खांचे आठ बागले साइडें बनाई जाती हैं। इसके बीच गहरी चांपे संरचनात्मक विशेष रूप से उठा अभिनय तथा कुछ इस प्रकार उस पर शैलें लिखी जाती थी, इस प्रकार से चित्र बनाए जाते थे। इसके भीतरी भाग में तलगर उस पर मेहरबाद अष्टभुजी विशाल कक्ष प्रत्येक कोण पर कमरा बना हुआ है और ये सब गलियारे से जुड़े हैं। इमारत के कार में हिस्से की रोशनी जाली झरोखियों से आती है, जो कि भीतरी मेहरबा के आसपास से बने हुए छत की ऊंचाई बारह ध्वज से जितनी है कि दो गुंबद के कारण बीच में जगह छूटी हुई है। ताजमहल की सुंदरता की वृद्धि करने के लिए इनके भीतरी और बाहरी सतह चार तरह के अलंकरण साज सज्जाओं का प्रयोग किया जाता है। इसकी दीवारें के पत्थर उकेर कर ऊँची या नीची उभरदार नक्शा की गई है। जाली झरोखे से जुड़े संगमरमर के बारीक या सूखे में नक्शे से हुई है। दीवार और मकबरे के पत्थरों के पीले संगमरमर से जेड और जैस्पर जड़ाई का काम किया गया है। साथ ही कई चौपड़ पच्चीकार ज्योति में डिज़ाइन बनाई गई है तथा सफ़ेद संगमरमर जैसे जिसकी जड़ाई की कुरान में आयत दिखी गई है। इस सुंदर लिखावट को दीवार के चारों ओर लगाई जाती थी तथा चार चाँद लगा दिए गए और तथा इसके संबंध में संबंध जुड़ गया था, सतत संबंध जुड़ गया था।
ये गोल गुंबद है जो कि और ये एक फुसफाट दीर्घ है। गोल गुंबद कर्नाटक के बीजापुर ज़िले में स्थित है। यह गुंबद बीजापुर के आदिल राजवंश के द्वारा चौदह सौ नयासी और सोलह सौ छियासी में सातवें सुल्तान मोहम्मद के दिशाल में सोलह सौ पच्चीस के मकबरा था। इतना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। जामा मस्जिद जो कि दिल्ली में मध्यकालीन भारत में स्थान में अनेक बड़ी मस्जिदें बनाई गई हैं। इतना ये एक विशाल आँगन थे। पूरे जम्मे शुक्रवार को दोपहर नाम पढ़ने के लिए नमाजों की भीड़ जमा होती थी। ऐसे में सामूहिक नमाज़ के लिए कम से कम चालीस मुस्लिम वयस्क पुरुष इकट्ठा होना ज़रूरी था। तथा इसमें शासकों के नाम खुतबा से पढ़ा जाता है। खुतबा यानी जो कि राजा राजा के द्वारा कानून बनाए जाते हैं, उसको खुतबा कहते हैं। आम प्रजा के लिए बनाए गए ऐसे कानूनों को पढ़कर सुना जाता था। मध्यकाल में एक शहर में एक जामा मस्जिद होती थी। सिर्फ़ नज़दीकी परिवेश के साथ साथ आम यानी मुस्लिम और गैर मुस्लिम दोनों संप्रदायों के लिए जीवन का केंद्र बिंदु था। इसका कारण ये था कि धार्मिक और अप्रत्यक्ष रूप से राजनीतिक गतिविधियों के साथ साथ वाणिज्य, सांस्कृतिक आदान प्रदान भी बहुत था। आमतौर पर ऐसी मस्जिद काफ़ी बड़ी होती थी, इसमें खुला सहन होता था। तथा तीन तरफ़ से ढके हुए रास्ते इबादत के घिरे थे। इसमें पश्चिमी की ओर केवल लिबान था तथा मेहरबा मिम्बर बने हुए थे। तथा पश्चिमी ओर से यह इमाम मेहरबा के मिम्बर बने थे क्योंकि नमाजी अपना प्रार्थना पेश करते थे और इसमें मक्का की काव्य दशा थी। काबा एक मक्का की जो सऊदी अरबी द्वारा बनाई जाती वो एक दशा थी। ये देखो, ये तीन दरवाजे बनाए जाते थे और ये जो आँगन होता था, इसमें सब लोग अपनी आस्था और एतबार करते थे। इसी के साथ ये सेशन कंप्लीट करते हैं। Thank you for watching.